हेलो एवरीवन, मैं हूँ sagarika choudhary। लास्ट क्लास मतलब एक it was just a demo, मैंने अष्टविध परीक्षाएं पे दिया था, पर आज हम दशविध परीक्षा का पूरा लेक्चर पढ़ेंगे क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको लास्ट क्लास में कहा था कि अष्टविध परीक्षा योग रत्नाकर द्वारा दी गई है, ये जरूर याद रखिएगा। ऐसी दशविध परीक्षा जो है वो आचार्य चरक ने दी है। इसमें दस चीज़ें हैं, उनको याद करने के लिए मैंने एक कोड बनाया है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर बिना कोड के आप याद करोगे तो बीच में से जैसे प्रकृति है, विकृति है, सार भूल जाओगे, तो कोड से ही रहता है, आपको रिमाइंड आ जाता है कि अच्छा ऐसे सार था। ठीक है, चलिए बात करते हैं इसके कोड की। तो प्रकृति ने भी सारा सहन कर, मतलब प्रकृति कोई लड़की है उसने सारा सहन किया और अपनी दोस्त प्रमा, प्रमा को सत्ता में आहार और व्यायाम से विजय किया। तो दस चीज़ों को इस कोड में समावेश किया गया है कि प्रकृति ने भी सारा सहन करके प्रमा को सत्ता में आहार और व्यायाम से विजय किया, है ना। तो चलिए बात करते हैं प्रकृति की। ये तो आप लोगों को पता, पता ही होगा कि दशविध परीक्षा जो है ये रोगी के बल को जानने के लिए बनाई गई है। रोगी का बल जानने हेतु दशविध रोगी परीक्षा का विस्तार से वर्णन किया है। किसने? आचार्य चरक ने। ठीक है, तो रोगी को जान, रोगी के बल को जानने के लिए दस चीजें बोली गई हैं। पहले हम बात करेंगे प्रकृति की। प्रकृति, प्रकृति दो तरीके की होती है, शारीरिक और मानसिक। शारीरिक सात तरीके की होती हैं जो हमें पता ही है। एक दोष जैसे वातज, पित्तज और कफज, द्वंद्वज, वात पित्तज, पित्त कफज और वात कफज, और समदोष मतलब सन्निपातज जिसमें सारे होते हैं। और जो मानसिक प्रकृति है ये तीन तरीके की होती है, सात्विक, राजसिक और तामसिक। इनको ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करना, हमने क्या करना है, देखिए ज़्यादातर ये क्वेश्चन दस या पंद्रह मार्क्स में आता है, तो आपको एक्सप्लेन करने के लिए इतनी सारी चीज़ें हैं, राइट। अगर आप फर्स्ट पेज पे ये फ्लो चार्ट बनाते हो तो टीचर को पता लग जाता है कि आपने एक एक पॉइंट पढ़ा है और आपको इसमें सारा कुछ आता है, तो टीचर अंदर पढ़ेंगे ही नहीं। I am damn sure about it, क्योंकि इतनी सारी कॉपीज चेक करने के लिए होती हैं। तो कोशिश करें कि आप अपने आंसर शीट के फर्स्ट पेज पे ये फ्लो चार्ट जरूर बनाएं, है ना। और इनको एक्सप्लेन फिर थोड़ा-थोड़ा करना है और इसी में ही आपके तीन चार पेजेस भर जाते हैं। चलिए, तो प्रकृति की बात हो गई, अब बात करेंगे विकृति की। विकृति का मतलब होता है विकार, इसको हम बोलते हैं विकार। तो इसमें हम परीक्षाएं करते हैं हेतु की। हेतु मतलब निदान क्या है, क्यों डिसीजेज हुई है, दोष, वात पित्त कफ में से कौन सा दोष है, दुष्य कौन सी धातु दूषित हुई है, प्रकृति, प्रकृति हम बात कर ही चुके हैं पहले। और फिर देश, देश क्या है, काल कौन से काल में हुई है, और बल की व्याधि का बल क्या है, है ना। तो हम विकृति में ये सब चीज़ें देखते हैं।
अब हम बात करेंगे सार की। सार परीक्षा मतलब सार सार की परीक्षा बहुत इंपॉर्टेंट होती है और सार हम, हमें आठ तरीके के दिए गए हैं। इसमें बोला गया जो अधिक सार युक्त व्यक्ति होता है मतलब जिसमें सात या आठ सार जिसमें मिलेंगे, वो अधिक बलवान होगा। जिसमें इनसे कम मिलेंगे, वो प्रवर, मध्यम ऐसे डिवाइड कर दिया गया है। तो आइए बात करते हैं सार की। त्वक सार, रक्त सार मतलब उसमें रक्त मतलब त्वच, त्वक सार मतलब त्वचा, त्वक का मतलब होता है त्वचा। रक्त रक्त जैसे बोलते हैं हीमोग्लोबिन कितना चल रहा है, कम हो गया तो उसका सार फिर मध्यम या हीन में चला जाएगा। अगर उसका हीमोग्लोबिन आपका ट्वेल्व से फोर्टीन या ट्वेल्व से सिक्सटीन चल रहा है तो जैसे फीमेल्स और मेल्स में अलग अलग दिया गया है तो अगर उसका सही चल रहा है तो वो अच्छे मतलब ये प्रवर सार का बोला जाएगा। ऐसे ही मांस, मेद मेद मतलब अगर ज़्यादा मोटे लोग हो जाते हैं या ज़्यादा तो उनका सार भी हीन माना जाता है है ना? अस्थि, उसकी बोन्स स्ट्रांग है या नहीं है, मज्जा, शुक्र और सत्व। सत्व का मतलब मन होता है, ये आप लोगों को पता होगा, ठीक है? तो ये हमारा कंप्लीट होता है सार। इसमें हम एक एक लाइन अगर डिस्क्राइब कर दें आगे अपनी आंसर शीट में तो आपका आंसर परफेक्टली फाइन हो जाता है। अब बात करते हैं सहनन की। शरीर का गठन कैसा है? जैसे आपने स्वस्थ परीक्षा, ये स्वस्थ की परिभाषा जो सुश्रुत द्वारा की गई है, उसमें बोला भी गया है, सम प्रमाण और सम सहनन, जो शरीर का संगहन है वो सही होना चाहिए। सम प्रमाण अस्तु, उसका प्रमाण सही होना चाहिए। तो संगहन का मतलब होता है शरीर का गठन, शरीर का गठन कैसा है, और प्रमाण का मतलब होता है लंबाई, चौड़ाई। जैसे हमने चरक में पढ़ा भी होगा अष्टनिंदित पुरुष, है ना? अगर कोई ज़्यादा लंबा है, कोई ज़्यादा छोटा है, तो ये सब अष्ट अष्ट निंदित पुरुष में आते हैं। तो शरीर का प्रमाण भी सम होना चाहिए और शरीर का संहन भी सम होना चाहिए। अब बात करते हैं सातवें की। सातवें में तीन चीज़ें आती हैं, क्या क्या? ओक, अवर और मध्यम। जैसे इसमें मतलब सातवें का मतलब ये होता है जो निरंतर सेवन से जो चीज़ें अनुकूल हो जाती हैं उसे सातवें कहते हैं। जैसे हमने अहितकर आहार विहार की बात करी, अगर उनका ज़्यादा दिनों तक सेवन करते हैं, जैसे ओक साथ में है, जैसे तंबाकू लोग खाते हैं, शराब आदि लोग पीते हैं, तो ये सब ओक साथ में आ जाते हैं कि उनको साथ में तो हो गया है लेकिन ओक वो गलत साथ में है, उनका हमें त्याग करना चाहिए। जो साथ में अच्छे वाला साथ में होता है वो आहार विहार होता है, जैसे दूध, घी, फल, सभी रसों का निरंतर सेवन, बलवर्धक या दीर्घायु होता है, तो वो अच्छा साथ में कहा जाता है। और जो व्यक्ति केवल एक ही रस, मतलब रस आपको पता है ना, छह तरीके के बोले गए हैं, मधुर, अमल, लवण, कटु, तिक्त, कसाय, जो इनमें से सिर्फ एक रस का निरंतर सेवन करता है उसको अवर सात्म्य का बोलते हैं। और जो सभी रसों का सेवन करने वाला व्यक्ति होता है उसे प्रवर सात्म्य कहते हैं, जो सभी रसों को लेता है। और जो तीन ले लिया या जिसने चार ले लिए वो अपना मध्यम मध्यम साथ में हो जाता है है ना? तो ये आपका साथ में कंप्लीट हो गया। अब बात करते हैं सत्व की। सत्व सत्व मन को कहते हैं, जैसे कि मैंने सत्व सार में आपको बताया था। तो यहाँ पे मन की बात हो रही है। सबका अपना अलग अलग मन होता है तो इसको भी तीन चीज़ों में डिवाइड किया गया है, प्रवर, मध्यम और अवर। जैसे प्रवर है, जो प्रवर सत्व के व्यक्ति होते हैं वो अपना धीरज नहीं खोते, बड़ी से बड़ी वेदना भी सह जाते हैं, है ना। और जो अवर सत्व के व्यक्ति होते हैं वो छोटी सी व्याधि को भी बढ़ा चढ़ा कर बताते हैं, हाय मेरे को तो बहुत बुखार है। मतलब आप जैसे पेशेंट्स पता ही है, एग्जाम्पल आपको अच्छे से पता होगा, आप लोगों ने बहुत ऐसे पेशेंट्स को डील किया होगा जिसको कुछ भी नहीं होता है पर उसको लगता है कि उसको कुछ हो रहा है, तो वो अवर सत्व के होते हैं, है ना। और मध्यम वाले व्यक्ति जो दूसरे को समझाने से समझ जाते हैं कि आश्वासन से कष्ट सह लेते हैं, आश्वासन देने से समझ जाते हैं। अब हम बात करेंगे आहार शक्ति की। आहार शक्ति दो तरीके की है, अभ्यवहरण शक्ति और जरण। अभ्यवहरण में जो आहार लेने, भोजन करने या उसे उदरस मतलब उदर में पहुंचाने तक की शक्ति होती है, उसे अभ्यवहरण शक्ति कहते हैं। और जरण शक्ति जो लिए गए आहार को पचाने की शक्ति होती है, उसे जरण शक्ति कहते हैं, जिसे जठराग्नि, जठराग्नि पचाती है। तो अग्नि आप लोगों को पत, जठराग्नि पता होगी आपको, चार तरीके की होती है, सम, विषम। इसमें हम यहाँ पे हम थोड़ा सा जैसे हमें अगर अपनी आंसर को बढ़ाना है तो जरण शक्ति में हम जठराग्नि को डिस्क्राइब कर सकते हैं कि जठराग्नि जो है वो चार तरीके की होती है, सम, विषम, तीक्ष्ण और मंद। वहाँ पे अगर हमने ये जठराग्नि को बता दिया तो वो आहार शक्ति से रिलेट होके कि जो सम जठराग्नि के लोग होते हैं वो सभी आहार को आराम से पचा लेते हैं, है ना। तो ऐसे हम यहाँ पे उसको जठराग्नि को भी डिस्क्राइब कर सकते हैं। अब बात करेंगे व्यायाम शक्ति की, प्रवर, मध्यम और हीन। ये तो एक कॉमन सी बात है, सबको ही पता होगा, हर कोई एक जैसा व्यायाम नहीं कर सकता, तो इसमें भी तीन चीज़ें बांट दी गई है। अब बात करते हैं वह। वह मतलब एज, जो एज, एज का जो डिस्क्रिप्शन आचार्य द्वारा दिया गया है, बाल्यावस्था जो बाल बालक हैं अभी, मध्यम अवस्था 16 से 17 ईयर्स तक, और 70 के बाद, 70 के बाद वृद्ध, वृद्धावस्था बोली जाती है, ठीक है। तो अब इनका जो महत्व है, जैसे क्वेश्चन को बढ़ाने के लिए पूछ लिया जाता है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो मैं इतना इसका महत्व, Dashvid pariksha का महत्व आपको बताऊंगी कि एक इसका एक फर्स्ट पॉइंट है कि रोगी के बलाबल का निर्धारण कर चिकित्सा की योजना करने वाले वैद्य ही यशस्वी होते हैं। मतलब जिसको रोगी का बला, बल की जानकारी हो जाती है वो ही आगे चिकित्सा कर सकता है। विकृति को छोड़कर प्रकृति आदि परीक्षा द्वारा रोगी के बल को प्रवर, मध्यम और अवर, जैसे मैंने आपको बताया प्रवर, मध्यम और अवर, इन तीन भागों में डिवाइड करके जो दोष के बल का अनुमान करे चिकित्सा का प्रयोग कर सकता है। चलिए, होप आप लोगों को ये समझ आया होगा। Thank you so much. हाँ, हमारे पेज को लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Hope you gonna support us. Thank you everyone.